अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel Aayshauzair the kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी urad gosht की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। ये urad gosht की रेसिपी बहुत चटपटी सी और ज़बरदस्त बनके तैयार होती है। ये urad gosht की रेसिपी यूपी की famous dish है, तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं उड़द, ये sabut urad हैं और दो कप मैंने उड़द लिए हैं। इनको मैंने ओवरनाइट के लिए सोक कर लिया था। आप इनको टू आवर्स के लिए भी वार्म वाटर में सोक कर सकते हैं, बट ओवरनाइट सोक करने से ये बहुत इजीली कुक हो जाते हैं और इनको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इसके साथ ही यहाँ पर मैंने ली है हाफ कप चना दाल और चना दाल को भी हम अच्छे से वॉश कर लेने के बाद थर्टी मिनट्स के लिए वार्म वाटर में सोक कर लेंगे। आप चाहें तो चना दाल को स्किप करके मसूर दाल या फिर राजमा भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने उड़द को एक प्रेशर कुकर में ऐड कर लिया है और इसके साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चना दाल। उड़द और चना दाल को हम स्ट्रेन कर लेने के बाद प्रेशर कुकर में ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन मीडियम साइज अनियन, रफली चॉप की हुई दो तेज़पत्ता, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ी इलायची, दो से तीन लौंग और दो से तीन काली मिर्च। इसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे वन लीटर वाटर और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसको कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर फोर से फाइव विसल्स हम इसमें लगाएंगे। और अगर आपके उड़द भीगे हुए नहीं हैं तो आप इसमें एट टू टेन विसल्स लगाएंगे। यहाँ पर तैयार कर लेंगे एक स्पेशल मसाला, जिसके लिए मैंने लिया है वन टेबल स्पून सौंफ, वन टेबल स्पून ज़ीरा, पाँच से छः छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, तीन से चार लौंग, तीन से चार काली मिर्च, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक स्टार फूल। इनको हम मीडियम फ्लेम पर ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इससे दाल में बहुत अच्छी खुशबू रिलीज़ हो जाएगी और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। चलिए अब हम उड़द को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर फाइव विसल्स मैंने इसमें लगवाई हैं और ये देखें दाल और उड़द बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पर। अब हम उड़द के लिए ग्रेवी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है हाफ के जी बीफ का मीट। अब इसमें ऐड कर लेंगे हम कुछ पाउडर मसाले। तो यहाँ पर मैंने लिया है टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और टू टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, टू मीडियम साइज अनियन जिनको रफली चॉप कर लेंगे और इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे एक तेज पत्ता, टू मीडियम साइज टमाटो, इसको भी हम रफली चॉप कर लेंगे और वन कप मैं यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इनको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको भून लेंगे।
अब इनको हम मीडियम फ्लेम पर 20 टू 30 मिनट्स के लिए कवर करके कुक कर लेंगे, जिससे ये मीट अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और ये मसाला भी भुन जाए। तो जैसे ही ये मसाला भुनने लगा है, इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर लेंगे 2 tablespoon ginger garlic paste. इसको भी हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ऑयल सरफेस पर आने तक हम इसको भून लेंगे। ये देखें, इसमें ऑयल भी सेपरेट हो गया है और मीट भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर लेंगे उड़द। उड़द दाल को हम मीट ग्रेवी में शिफ्ट कर लेंगे और जैसे ही ये अच्छी तरह से दोनों मिक्स हो जाएंगे, इनका बहुत अमेजिंग सा लुक आएगा और बहुत ही ये जायकेदार बनके तैयार होंगे। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर लेंगे ग्राइंड किया हुआ पाउडर। जिन मसालों को हमने रोस्ट किया था उनको मैंने ग्राइंड कर लिया था और अब हम उड़द में उसको ऐड कर देंगे। इसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक बॉईल आने देंगे। अब जैसे ही इसमें एक बॉईल आ जाएगा, हम फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और लास्ट में ऐड करेंगे ग्रेट की हुई अदरक और बारीक कट किया हुआ फ्रेश धनिया। और फाइनली हमारे ये यूपी फेमस urad gosht बहुत ही ज़बरदस्त बनके तैयार हुए हैं। अब इसको हम सर्व कर लेंगे राइस के साथ या फिर चपाती के साथ, ये दोनों के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। See you in my next video. अल्लाह हाफिज़।